सीरियल अनुपमा की कहानी में आखिरी बार अनुज अनुपमा से मिलने आया है क्लोजर देने, ताकि वो और अनुपमा दोनों अपनी लाइफ में आगे बढ़ सके। ऐसे में अब अनुपमा को वाइट रोज दिया है अनुज ने। जाते जाते वो इमोशनल होते हैं, अनुपमा इशारा करते हैं स्माइल करने का और दूर यहाँ बालकनी से वनराज ये सब देखते हैं। ऐसे में अनुपमा जैसे ही घर में आती है, वनराज उसे तंज कसने की कोशिश करता है। अनुपमा जवाब देती है। अनुपमा के जाने के बाद बा कहती है कि अभी उसे कुछ मत बोल, वरना कल सब लोग आने वाले हैं और सारा काम हम पे आ जाएगा और अनुपमा गुस्से से अगर चली गई तो सब हमें ही करना पड़ेगा। इधर अब अनुज घर आए हैं तो यहाँ पर आद्या खुश है कि अनुज और श्रुति की शादी होने वाली है, लेकिन श्रुति डिसअपॉइंट है ये जानकर कि अनुज अनुपमा से मिलने आया था और अब वो बेस्ट फ्रेंड और साथ ही साथ यहाँ पर जो है, यहाँ जो श्रुति है आप सभी की आद्या की माँ बन के रह गई है, लेकिन जो उन्हें चाहिए वो नहीं मिल पाया है। लेकिन अब दूसरी तरफ यहाँ पे वनराज अपने बेटे को कह रहा है वापस आने के लिए, क्योंकि अनुपमा और किंजल दोनों ही उसे जेल भेज कर ही रहेंगे। अब यहाँ पर अनुपमा पाँच साल बाद बापूजी और यहाँ पर अपनी बेटी पाखी से मिलकर काफ़ी ज़्यादा खुश है, लेकिन अब शो में कल आप सभी देखने वाले हैं किस तरीके से शो की कहानी में कितना कुछ बदलने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अब स्पाइस एंड चटनी रेस्टोरेंट का कर्जा जो यशपाल ने लिया था, यशदीप को उसके बारे में पता चलेगा, जिसकी वजह से अनुपमा आप कैसे इनकी हेल्प करेगी वो देखेंगे आप। तो वहीं किंजल ने परिवार के आते ही फैसला सुना दिया है कि अगर पारितोष नहीं आया तो वो इंडिया चली जाएगी परी को लेकर। ऐसे में अनुपमा के आगे वनराज ने एक शर्त रखी है और वो शर्त ये है कि वो पारितोष को यहाँ बुला लेगा, लेकिन उसे बदले में अनुज को कहकर यहाँ पर मामला रफा दफा करना पड़ेगा। अब अनुपमा यहाँ पर सीधे कह देगी ऐसा बिल्कुल नहीं होगा और अब मैं सीधे कोर्ट जाऊंगी। यहाँ पर यशदीप की अनुपमा मदद करती।